हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel profit study में। तो फाइनली आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Railway Apprentice 23-24 सेशन के अंतर्गत जो आपका Western Railway का 3624 पोस्ट पे नोटिफिकेशन जारी किया गया था। फाइनली इसका ऑलमोस्ट जितने भी ट्रेड थे सभी ट्रेड का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग अपडेट आ चुका है, जिसके बारे में आज की इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं। चाहे फीटर हो, इलेक्ट्रीशियन हो, कारपेंटर हो, पेंटर हो, वेल्डर हो, डीजल मैकेनिक हो, हर ट्रेड का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग आपका Western Railway की तरफ से अपडेट आ चुका है। कौन सा डिवीजन है, पूरा प्रोसीजर क्या है, कब जाना है, कहां जाना है, और सबसे महत्वपूर्ण बात कि क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना है, इसके बारे में हम वीडियो में आगे देखने वाले हैं। कुछ ट्रेड का आपके साथ कटअप भी शेयर करेंगे कि कितना परसेंट पर कैंडिडेट को यहाँ पे शॉर्टलिस्टेड किया गया डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग। सेकंड लिस्ट के बारे में भी कुछ बातें करेंगे कि सेकंड लिस्ट आएगा या फिर नहीं आएगा, अगर आएगा तो कब तक जारी किया जा सकता है। ठीक है, तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। इससे पहले जो लोग भी चैनल पर फर्स्ट टाइम है, सब्सक्राइब नहीं किए, सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दीजिएगा ताकि रेलवे का ए टू जेड इन्फॉर्मेशन आप सभी को देखने को मिलती रहे। डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा, जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। हर तरह का इंपॉर्टेंट अपडेट आपको वहाँ पर भी दिया जाता है। तो सीधे चलते हैं इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन। तो जैसा कि आप सभी देख रहे हैं, हम फाइनली Western Railway के ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे आ गए हैं। आपका 26 जुलाई 2023 के डेट में लास्ट डेट था इसका फॉर्म अप्लाई करने का, टोटल 3624 पोस्ट पे। अब एक एक करके बात करते हैं तो टोटल यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन पे लेके चलते हैं, वैकेंसी टेबल पे लेके चलते हैं। वहाँ पे पूरा जो कौन कौन सा डिवीजन का आ गया, किसका नहीं आया, सारा समझते हैं। तो सबसे पहले आपका बीसीटी डिवीजन आता है। बीसीटी में ऑलमोस्ट अगर बात करेंगे तो 90% ट्रेड का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का अपडेट आ गया है। जिसका नहीं आया था, जैसे fitter, electrician, diesel mechanic, welder, उन सभी का आज का डेट में भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का अपडेट आ गया है। कब जाना है, कहाँ जाना है, उसके बारे में आगे आपको अपडेट देंगे। पर हाँ, क्या क्या डीवी में लेके जाना है वो हम आपको नोटिफिकेशन पेज में ही बता देंगे, इसीलिए वीडियो के एंड तक बने रहेगा। सबसे पहले बात करें तो आपका फीटर का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग अपडेट आ गया है, वेल्डर का आ गया है, कारपेंटर का आ गया, पेंटर का आ गया, डीजल मैकेनिक का आ गया है। और अभी देखिए मोटर मैकेनिक व्हीकल का भी हमारे पास कोई अपडेट नहीं है, तो मोटर मैकेनिक व्हीकल का अपडेट नहीं दे पाएंगे और टर्नर का अपडेट नहीं दे पाएंगे। तो दो ट्रेड का भी आपको अपडेट नहीं मिलेगा, एम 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 भी और आपका टर्नर, ये दो ट्रेड का भी अपडेट नहीं मिलेगा। बाकी चाहे आप fitter, welder, carpenter, painter, diesel mechanic से हो, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का अपडेट आ गया है पूरा। आपको आगे जो दिखाएंगे कि कब जाना है, कहाँ जाना है, थोड़ा सा वीडियो के अंदर तक बने रहिए। उसके बाद इलेक्ट्रीशियन डिपार्टमेंट से बात करते हैं तो फीटर, वेल्डर, डीजल मैकेनिक का तो आ ही गया है। इसके साथ साथ आपका इलेक्ट्रीशियन का भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का अपडेट आ गया है। इलेक्ट्रीशियन में टोटल आपका 167 सीटें हैं इलेक्ट्रीशियन में, इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट के अंतर्गत, ठीक है ना। उसी तरह अगर बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के अंतर्गत, जिसमें आपका पेंटर, पाइप फिटर और प्लम्बर, ठीक है, और वेल्डर, ये सब का अपडेट आ गया डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग। जिसका नहीं आया है उस एक कॉमन सवाल देखने को मिलता है कि सर हमारा कटअप से ज़्यादा परसेंटेज था फिर भी हमारा नहीं आया, तो देखिए डियर हो सके आपका फॉर्म रिजेक्ट हो गया होगा या फिर आपको सेकंड राउंड में यहाँ पे शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा। वेट करिए, इसके रिगार्डिंग हम कुछ भी नहीं कर सकते क्योंकि ये जो सिलेक्शन का चांस वो आपका डिपार्टमेंट तय करता है, इसमें हमारा कोई भी रोल नहीं है। ठीक है, हम ये कर सकते हैं कि आपके लिए आरटीआई लगा सकते हैं और आरटीआई लगा के यहाँ पे ऑफिशियली कटअप पता कर लेते हैं कि पर्टिकुलर कितना परसेंटेज तक गया है, मिनिमम परसेंटेज जो आपका ट्रेड वाइज कैटेगरी वाइज में कैंडिडेट को डिपार्टमेंट वाइज यहाँ पे शॉर्टलिस्टेड किया गया है। ठीक है ना, तो इस तरह करके यहाँ पे सभी डिवीजन का देखने को मिलेगा। उसके बाद बीआरसी से बात करें तो इसका ऑलरेडी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग अपडेट आ गया, हम आपको पहले भी इंफॉर्मेशन किए, और इसका मेरिट लिस्ट जारी किया गया है। मेरिट लिस्ट अगर, अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं देखा है तो PROFIT STUDY के जाइए, मेरिट लिस्ट के सेक्शन में डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा और वहां से मेरिट लिस्ट डाउनलोड करके अपना एक एक करके सभी ट्रेड और नाम मिला लीजिएगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं एडीआई, तो ऑलरेडी आपका एडीआई का भी इसके रिगार्डिंग अपडेट दिए हैं, चैनल पे देख लीजिएगा, सारा वीडियो आपको अपलोड पड़ा हुआ है। सीधे आपको जाना है PROFIT STUDY गूगल यूट्यूब पे सर्च कर लीजिएगा, वहां पे आपको प्लेलिस्ट आएगा। ठीक है, प्लेलिस्ट आएगा, वहां पे आप Western Railway का प्लेलिस्ट को खोलिएगा, वहां पे आपको एक एक करके सारा वीडियो को वॉच कर लीजिएगा। ठीक है ना, उसके बाद आपका नेक्स्ट बात करते हैं रतलाम का। ऑलरेडी रतलाम का आपका मेरिट लिस्ट जारी हुआ है डीवी के लिए, सबको इन्फॉर्म होगा। जो कैंडिडेट नहीं जुड़े हैं, पहली बार जुड़े हैं, इससे पहले नहीं जुड़े थे, तो वो जाके वीडियो देख लीजिएगा। इसके साथ साथ रतलाम का मेरिट लिस्ट आया है, मेरिट लिस्ट जाके profit study dot in official website से डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है ना, उसके बाद आरजेटी का बात करें तो आरजेटी का भी अपडेट नहीं आया है, आरजेटी के रिगार्डिंग आपको थोड़ा सा यहाँ पे इंतजार करना पड़ सकता है। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं और कौन सा डिवीजन बच रहा है आपका, भावनगर पारा। भावनगर डिवीजन का भी अपडेट आ गया, भावनगर पारा का भी अपडेट आ गया है। ठीक है, तो इन दोनों डिवीजन का आ गया। महालक्ष्मी का भी आ गया है, तो महालक्ष्मी के रिगार्डिंग ऑलरेडी कैंडिडेट को मेल के माध्यम से अपडेट किया जा रहा है। उसके बाद भावनगर वर्कशॉप, भावनगर वर्कशॉप का भी अपडेट आ गया। सबसे पहले हम इसके रिगार्डिंग अपडेट दिए थे और इसका ज्वाइनिंग का प्रोसेस भी चल रहा है। दाहोद वर्कशॉप के रिगार्डिंग यहाँ पे फर्स्ट डीवी के रिगार्डिंग अपडेट आ गया है, वो हम लोगों ने यहाँ पे कवर किया। प्रतापनगर वर्कशॉप से भी अपडेट आ गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग, उसे भी हम लोगों ने कवर किया। एस एन टी डिपार्टमेंट से भी अपडेट आ गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग, साबरमती वर्कशॉप की तरफ से, उसे भी हम लोगों ने कवर किया। तो फाइनली यहाँ पे बात करेंगे तो ऑलमोस्ट नाइन्टी से नाइन्टी फाइव परसेंट डिवीजन का Western Railway का अपडेट आ चुका है। तो फाइनली हम देखेंगे बीसीटी में, तो बीसीटी में आपको डीवी में क्या लेके जाना है वो सबसे पहले देख लीजिए। सबसे पहला नंबर आपको जो प्रिंट आउट मिला था, ठीक है, जो प्रिंट आउट मिला था वो ले लेना है एक नंबर में। दूसरा नंबर में अगर आपने एप्लीकेशन फीस का पेमेंट किया होगा, एप्लीकेशन फीस पेमेंट किया होगा तो उसका रिसिप्ट आपको ले लेना है। तीसरा, ती, थर्ड नंबर में आपको टेंथ का आपको मार्कशीट और सर्टिफिकेट ले लेना है। चौथा नंबर में आपको आईटीआई का अपना मार्कशीट और सर्टिफिकेट ले लेना है। पांचवा नंबर में बात करेंगे तो आपको अपना आधार कार्ड ले लेना है, ठीक है, उसके साथ साथ आपको अपना पैन कार्ड भी लेके जाना है। छठा नंबर में बात करेंगे तो आपको अपना कार्ड सर्टिफिकेट लेके जाना है, S T S C O B C E W जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, परफॉर्मा आपको PROFIT STUDY का ऑफिशियल साइट पे इंपॉर्टेंट सेक्शन में जाइएगा, परफॉर्मा मिल जाएगा, ठीक है ना। और सेंट्रल गवर्नमेंट का फॉर्मेट में आपको लेके जाना है, कोशिश करिएगा सेंट्रल गवर्नमेंट का ले जाने में।
सातवां नंबर में बात करेंगे तो मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट कंपलसरी है, किसी भी कीमत पे आपको मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट लेके जाना है। और ये जो मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट है वो आपको सरकारी हॉस्पिटल का बना होना चाहिए। कहाँ का? सरकारी हॉस्पिटल से बना होना चाहिए। परफॉर्मा आपको मैं फिर से बता दे रहा हूँ, PROFIT STUDY का ऑफिशियल साइट पर जाना है, वहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट करके सेक्शन मिलेगा, वहां से आप रेलवे के किसी भी डिवीजन का card certificate, medical fitness certificate, declaration form वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, ये सारा डॉक्यूमेंट लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, जितना भी डॉक्यूमेंट आप लेकर जाइएगा, ध्यान से सुनिएगा, जितना भी डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाइएगा सभी का आपको फोटो कॉपी कर लेना है। ठीक है, फोटो कॉपी सबका दो सेट कर लीजिएगा और हो सके तो एक सेट पे सेल्फ अटेस्टेड कर दीजिएगा। सेल्फ अटेस्टेड का मतलब होता है कि डॉक्यूमेंट में खुद से साइन करना, उसे सेल्फ अटेस्टेड के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे फोटो ले लीजिएगा, कम से कम यहाँ पे छह सात पीस आप फोटो ले लीजिएगा। इतना सारा डॉक्यूमेंट आप अपने साथ डीवी के लिए कैरी करके लेके जाइएगा। आप चलिए यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग जो यहाँ पे कैंडिडेट को इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में चर्चा करते हैं। तो देखिए सबको आज के डेट में आ रहा और यहाँ पे देखिए 6 दिसंबर 2023 सुबह 10 बजे को बुलाया गया है। पहला हम लोगों ने कल का डेट में देखा था 5 दिसंबर का कुछ कैंडिडेट को आया था, जो कैंडिडेट वेल्डर के थे। ठीक है, और फाइनली 6 तारीख को आ रहा तो 6 तारीख वाले फीटर वाले कैंडिडेट हैं। और यहाँ पे एक मेल आया है, उसे भी देखिए। और एक यहाँ पे एसएमएस आया है जिसमें आपको 7 तारीख को बुलाया गया है, तो 7 तारीख वाले सभी कैंडिडेट इलेक्ट्रीशियन वाले हैं। ठीक है, अगर आप भी अपना एसएमएस चेक कर लीजिएगा और सभी को एसएमएस के माध्यम से अपडेट किया जा रहा। अब आपका सवाल हो सकता है कि सर इसमें कट ऑफ कितना जा रहा, तो देखिए डियर, फीटर का जो यहाँ पे सिलेक्शन हो रहा है ना, अगर आप फीटर से बिलोंग करते हो तो यहाँ पे चौहत्तर परसेंट पर फीटर वालों को मेल आ गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। ठीक है, और अगर इलेक्ट्रीशियन से बात करोगे तो इलेक्ट्रीशियन का जो आपका मिला है वो आपका 81.81% पर आया है, जहां तक हमें अभी तक जानकारी मिली है उसके अकॉर्डिंग बता रहे हैं। कट ऑफ इससे भी और कम गया है, पर अभी तक जो इन्फॉर्मेशन कंफर्म है वो 81.81% पर आया है और फीटर का 74% पर आया है। ठीक है, ये दो ट्रेड का हम लोगों ने कवर किया। मैकेनिक डीजल का भी बता नहीं सकते हैं, मैकेनिक डीजल का भी कट ऑफ के रिगार्डिंग कोई भी जानकारी नहीं है, इसलिए मैकेनिक डीजल का आपको नहीं बता पाएंगे। पर हाँ, ये जरूर बोलेंगे कि मैकेनिक डीजल का भी आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग अपडेट बीसीटी मुंबई की तरफ से आ गया है। आज के लिए इतना ही। इसी तरह का पल पल का अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑन कर दीजिएगा। रेलवे डिपार्टमेंट की तरफ से आपको अगर कोई भी अपडेट आता है तो हमें जरूर इन्फॉर्म करिएगा। हमें इन्फॉर्म करने के लिए आपको टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन हो जाएगा, वहां से आपको पर्सनली मैसेज में हमें कर सकते हैं, नहीं तो profit study two two at zero gmail dot com पर मेल करके हमें इन्फॉर्म कर सकते हो, ताकि आपके भेजे गए एक सिंगल मैसेज से हम ऑल ओवर इंडिया के सभी कैंडिडेट को इन्फॉर्म कर सकें। आज के लिए इतना ही, फिर से मिलेंगे आपसे नई भर्ती नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।